स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे YouTube channel Shahid Azmi live पर। आज बात करूंगा मोहम्मद शमी की। जानेंगे मोहम्मद शमी ने क्या कुछ अचीव किया। मोहम्मद शमी को विश्व कप के टीम में शामिल नहीं किया गया, लेकिन स्टैंड बाय के तौर पर शामिल किया गया। बहुत से लोगों की डिमांड थी कि शमी को टीम में शामिल किया जाए, यानी जो टीम चुनी गई उसमें उन्हें शामिल किया जाए। लेकिन आज जानेंगे मोहम्मद शमी की ताकत के बारे में। मोहम्मद शमी ने अब तक क्या कुछ अचीव किया, टी ट्वेंटी में क्या कुछ हासिल किया, एक दिवसीय और टेस्ट मैचों में क्या कुछ हासिल किया, क्योंकि भारत के प्रमुख गेंदबाजों में से मोहम्मद शमी एक हैं। उनकी दंदनाती हुई गेंदें सबने देखी, सब उनके बहुत से उनके फ़ैन हैं जो चाहते हैं कि विश्व कप में वो खेलते नजर आएँ। लेकिन जो सिलेक्टर हैं, जो चयनकर्ता हैं, उन्होंने टीम को जो चुना है बहुत कुछ सोच समझ के चुना होगा, क्योंकि जो विश्व कप जैसा बड़ा मंच है, हालांकि उन्हें बिल्कुल बाहर नहीं किया गया, स्टैंड बाय के तौर पर शामिल किया गया है और उम्मीद करेंगे कि हो सकता है उन्हें मौका मिल जाए, विश्व कप खेलते हुए नज़र भी आ सकते हैं। लेकिन हम बात करेंगे उनके बारे में, उनकी जानना चाहेंगे, जानना चाहेंगे आप भी, हम भी, सबको बताना चाहेंगे हम कि वो क्या कुछ अब तक अचीव कर चुके हैं, क्या कुछ हासिल कर चुके हैं। आज मोहम्मद शमी के बारे में बहुत सारी जानकारी दूंगा दोस्तों, बने रहे हमारे Shahid Azmi Live चैनल पर। और हमारी रिपोर्ट्स, हमारी बातचीत आपको पसंद आ रही तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। पहली बार हमारे चैनल पर आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। शुरू करते हैं, बात करते हैं। सबसे पहले अमरोहा में जन्मे इस खिलाड़ी के बारे में बताना चाहता हूं मैं। अमरोहा की ज़मीन पर पैदा होने वाला ये खिलाड़ी मोहम्मद शमी तीन सितंबर दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे, तीस सितंबर उन्नीस सौ नब्बे को जन्म लेता। उसके बाद लगातार स्ट्रगल करता है, प्रैक्टिस करता है, खेलता है, राष्ट्रीय टीम में आता है। उन्होंने सत्रह टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच अब तक खेले। पहले मैं टी ट्वेंटी की बात इसलिए कर रहा हूँ, टी ट्वेंटी विश्व कप सामने है और टी ट्वेंटी सीरीज़ भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया खेली जा रही है, तो इसलिए मैं टी ट्वेंटी की पहले बात करता हूँ। उन्हें ज़्यादा मौका अब तक टी ट्वेंटी खेलने का नहीं मिला है, क्योंकि अब तक सात साल जो उन्होंने उनका टी ट्वेंटी का कैरियर रहा उसमें सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सत्रह मुकाबले खेलने को मिले, ज़्यादा अवसर नहीं मिला उन्हें। उनके बारे में बताऊं, पहला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ खेला था और पहला विकेट उन्होंने उमर अकमल को आउट करके उस मुकाबले में हासिल किया था। पहले ही मैच में उन्होंने उमर अकमल को कैच आउट किया था, सुरेश रैना के हाथों कैच आउट कराया था, उनका पहला विकेट था। उसके बाद से वो लगातार खेलते आए हैं टी ट्वेंटी मैच में। हालांकि मैंने जैसा शुरू में बताया कि उन्हें ज़्यादा मौका नहीं मिला, लेकिन उस मैच की बात बताना चाहूँगा जो पहला मैच था मोहम्मद शमी का, पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने खेला था। इस मैच के बारे में बताऊं, पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए एक सौ तीस रन बनाए थे सात विकेट के नुकसान पर, जिसके जवाब में भारतीय टीम की बात करूं तो एक सौ इकतीस रन बना लिए थे तीन विकेट के नुकसान पर। इस मुकाबले को भारत ने जीत लिया था। अट्ठारह दशमलव तीन ओवर में भारतीय टीम जीती थी। वहां पर मोहम्मद शमी पदार्पण करते हैं, पहला मैच खेलते हैं, पहला विकेट लेते हैं, उमर अकमल को आउट करते हैं, कैच आउट करते हैं। ये उनके कैरियर का पहला विकेट है। पहला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय जो विश्व कप, पहला टी ट्वेंटी विश्व कप भी उन्होंने कब खेला था? साल दो हज़ार चौदह में उन्होंने पहला विश्व कप खेला था। तीन मैचों में उन्होंने खेलने का मौका मिला था, दो विकेट उन्होंने हासिल किए थे, जिसमें जैसा हमने बताया, उमर पहला विकेट था उमर अकमल का, जो उन्होंने विकेट हासिल किया था। उसके बाद दूसरा विकेट मुस्तफिजुर का था, उन्होंने मुस्तफिजुर रहीम का उन्होंने हासिल किया था, बांग्लादेश के बल्लेबाज है, दो विकेट उन्होंने हासिल किया था, जो वो टी ट्वेंटी विश्व कप जो खेला था 2014 का, जहां पर उन्होंने पदार्पण किया था। उसके बाद कुछ और बात करें, पिछला विश्व कप जो पिछले साल 2021 में खेला गया था, वहां पर भी मोहम्मद शमी को खेलने का मौका मिला। भले ऑस्ट्रेलिया में उन्हें शामिल नहीं किया गया टीम में स्टैंड बाय के तौर पर, लेकिन पिछला विश्व कप उन्होंने खेला था। पांच मैचों में छह विकेट उन्होंने हासिल किए थे। अफगानिस्तान और स्कॉटलैंड के खिलाफ उन्होंने तीन तीन विकेट लिए थे। टी ट्वेंटी विश्व कप का जो अंतिम टी ट्वेंटी विश्व कप यूएई में खेला गया था, वहां पर उन्होंने छह विकेट अपने नाम दर्ज किए थे। पांच मैच उन्हें खेलने का मौका मिला था। अगर उनके अब तक के मैचों की बात करें, हालांकि उन्हें लगातार टीम में शामिल टी ट्वेंटी टीम में नहीं किया गया, जैसा कि सत्तर ही टी ट्वेंटी मैच खेले हैं, सत्तर टी ट्वेंटी माफ़ कीजिएगा सत्तर टी ट्वेंटी जो अब तक मैच खेले, उन सत्तर टी ट्वेंटी मैचों में साल 2014 में जब पदार्पण करते चार टी ट्वेंटी मैच खेलते, उसके बाद साल 2016 में यानी पंद्रह में वो नहीं खेल पाते, कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मैच उन्होंने नहीं खेला टी ट्वेंटी का। साल दो हज़ार सोलह में खेलते हैं, दो मैच खेलते हैं, साल दो हज़ार सत्रह में एक मैच खेलते हैं, साल दो हज़ार अट्ठारह में कोई मैच उनको नहीं मिलता है खेलने को टी ट्वेंटी का, साल दो हज़ार उन्नीस में फिर एक मैच उन्हें मिलता है, साल दो हज़ार बीस में आने के बाद उन्हें चार मैच खेलने को मौका मिलता है साल 2020 में। इसके बाद साल 2021 में जैसा कि विश्व कप में खेला था उन्होंने टी ट्वेंटी विश्व कप में पांच मैच खेले थे। उस विश्व कप के बाद ये विश्व कप आ रहा है, बीच में कोई टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच मोहम्मद शमी ने अब तक नहीं खेला है। ज़्यादा मैच उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला, ज़्यादातर देखा गया वो एक दिवसीय और टेस्ट मैच में टीम का हिस्सा ज़रूर है। उनका टेस्ट और एक दिवसीय मैचों में क्या कुछ अचीवमेंट रही वो भी बताएंगे आपको, लेकिन कुछ उनके आईपीएल स्टेट्स के बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि आईपीएल में उन्होंने लगातार ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है। पिछले कुछ साल का रिकॉर्ड उनका उठाकर देखिए, लाजवाब प्रदर्शन, अट्ठारह उन्नीस बीस इस तरह से एक एडिशन में उन्होंने विकेट हासिल किए हैं। आईपीएल की बात करूं, तिरानवे मैच उन्होंने अब तक खेले, तिरानवे मैचों में दो हज़ार छत्तीस गेंदें उन्होंने फेंकी है, जिसमें से दो हज़ार आठ सौ नब्बे उन्होंने रन खर्च किए हैं अपने आईपीएल कैरियर में। इसके अलावा निन्यानवे विकेट, यानी सौ विकेट में एक विकेट कम है, सौ विकेट अगली आईपीएल में जब उन्हें खेलने का मौका मिलता है तो वो सवा विकेट भी हासिल कर सकते हैं। आठ दशमलव पाँच दो का उनका स्ट्राइक रेट है आईपीएल में। आईपीएल के बेस्ट सीजन की बात करूं, जैसा हमने बताया उनका आईपीएल का ज़बरदस्त सीजन था पिछले कुछ सालों का। साल 2022 ये अभी कुछ महीने पहले जो सीज़न ख़त्म हुआ, उन्होंने 16 मैच खेले, 20 विकेट उन्होंने हासिल किए थे आठ के इकोनॉमी रेट से। उसके पिछले 2021 की बात कर लेते हैं, 2021 में उन्होंने 19 विकेट लिए थे, 14 मैच खेले थे उन्होंने, सिर्फ 14 मैचों में 19 विकेट लिए थे। उससे पीछे चलें साल 2020 की बात कर लेते हैं, हमने साल 2020 22 की बात की 20 विकेट, साल 2021 में 19 विकेट, साल 2020 की बात कर लेते हैं वहां पर 20 विकेट, एक बार फिर 20, 20 विकेट लेते हैं, साल 2022 में 20 विकेट और साल बीस में भी उन्होंने 20 विकेट लिए थे, 14 मैच उन्होंने खेले थे, आठ दशमलव पाँच सात का उनका इकोनॉमी रेट रहता। साल 2019 की बात करते हैं, 14 मैच खेलते 19 विकेट उन्होंने हासिल किए थे। यानी साल 2019, साल 2020, साल 2021, साल 2022, इन चार सालों में 19, 20, 19, यानी दो बार 19 विकेट, दो बार 20 विकेट उन्होंने हासिल किए। यानी टी ट्वेंटी का उनके पास तजर्बा है। अगर उनको परखा जाए, उनको टी ट्वेंटी का मौका दिया जाए अंतर्राष्ट्रीय मैचों में, वो कमाल कर सकते हैं, क्योंकि लगातार उन्होंने आईपीएल जैसे मंच पर उन्होंने कमाल दिखाया। क्योंकि आईपीएल में भी वही खिलाड़ी होते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय मंच में मिलते हैं। दुनिया भर के खिलाड़ी आईपीएल में आते हैं, कोई ये लोकल खिलाड़ी नहीं होते, बड़े से बड़े खिलाड़ी होते हैं, उन्हें आउट करना वो जानते हैं। मोहम्मद शमी अगर टीम में शामिल होते तो कमाल कर सकते थे, लेकिन चयनकर्ताओं ने जाहिर सी बात है हमसे आपसे ऊपर उठ के सोचा होगा, कुछ तो सोचा होगा, इसलिए उन्हें टीम में स्टैंड बाय के तौर पर ज़रूर शामिल किया गया है। मौका मिल सकता है, ना उम्मीद नहीं कर सकते हैं उनके जो फैन है, लेकिन हाँ उनके पास तजर्बा है टी ट्वेंटी का, भले ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय मैच उन्होंने नहीं खेले। उनके बारे में कुछ और बता दें आपको, तिरानवे जैसा हमने बताया मैच उन्होंने खेले हैं, बल्लेबाजी उन्होंने की है, छः दशमलव दो सात के औसत से उन्होंने बल्लेबाजी की, उनहत्तर रन बनाए आईपीएल में उन्होंने, जो बल्लेबाजी का ज़्यादा मौका उन्हें नहीं मिला है जो आईपीएल में खेले हैं, और ज़्यादा बल्लेबाज के तौर पर जान, जाने भी नहीं जाते हैं। मोहम्मद शमी एक गेंदबाज, प्रमुख गेंदबाज भारत की टीम में वो कहे जा सकते हैं। उनके शमी के टी ट्वेंटी एक दिवस जो टेस्ट मैच, हमने टी ट्वेंटी की बात की, टेस्ट और ओडीआई के रिकॉर्ड्स की बात कर रहे हैं, अब तक उन्होंने कितने मुकाबले खेले, क्या कुछ उन्होंने हासिल किया देश के लिए, पहले बताते हैं। एक सौ साठ टेस्ट मैच उन्होंने खेले भारत की तरफ से, 114 इनिंग्स में उन्होंने खेले, 5931 रन उन्होंने खर्च किए हैं। गेंदें कितनी फेंकी, 10,827, उन्होंने 216 विकेट अपने खाते में जोड़े। बेस्ट बॉलिंग इनिंग की बात करें तो उन्होंने 6 विकेट लेते, छप्पन रन खर्च करके। बेस्ट बॉलिंग मैच की बात करें तो उन्होंने 9 विकेट लिए थे, 818 रन खर्च करके। 11 बार उन्होंने 4 विकेट लिए, 6 बार उन्होंने 5 विकेट लिए टेस्ट मैच में। और आगे चलें, बात करते हैं उनके ओडीआई रिकॉर्ड की, तो बयासी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेल चुके भारत की तरफ से, इक्यासी मैचों में 4188 रन उन्होंने खर्च किए। उसके अलावा 4188 गेंदें उन्होंने फेंकी, रन खर्च किए, 3910 रन उन्होंने खर्च किए, एक सौ बावन विकेट यानी डेढ़ सौ से ज़्यादा विकेट वो एक दिवसीय मुकाबले में ले चुके हैं। 6 विकेट उनसठ रन खर्च करके एक एक दिवसीय मैच में बेस्ट बॉलिंग उनका फिगर है, उन्होंने 6 विकेट हासिल किए थे। पाँच दशमलव छः शून्य का उनका इकोनॉमी रेट है। 9 बार 4 विकेट हासिल कर चुके हैं एक दिवसीय मैचों में, एक बार उन्होंने 5 विकेट हासिल किए। वहीं टी ट्वेंटी की जैसा हम बता दें 17 मैचों की 17 पारियों में उन्होंने जैसा बता दें 500 जो उन्होंने विकेट हासिल किया, 18 विकेट उन्होंने हासिल किए, गेंदें फेंकी हैं तीन सौ सत्तावन गेंदें उन्होंने गेंदबाजी की है। वहीं रन उन्होंने जो खर्च किए पाँच सौ अट्ठावन रन उन्होंने अड़सठ रन खर्च किए, नौ दशमलव जो पाँच चार का इकोनॉमी रेट। इकोनॉमी रेट बिल्कुल अच्छा नहीं शमी का।
जिस तरह गेंदबाज हैं, शायद चयनकर्ता इस पर भी देखा होगा, गौर किया होगा, क्योंकि इकोनॉमी रेट उनका साढ़े नौ से ऊपर है। सत्रह मैच खेले, बहुत ज़्यादा मैच नहीं खेले, इकोनॉमी रेट ज़्यादा है, विकेट उन्होंने अट्ठारह लिए। अब टीम में शामिल ज़रूर नहीं है। ऑस्ट्रेलियाई टीम के ख़िलाफ़ उनके खेलने का मौका था, यहाँ पर शायद वो कुछ कर कमाल करते तो शायद कुछ और बेहतर कर पाते, लेकिन वो ऐन वक्त पर, ऐन मौके पर अस्वस्थ होते, टीम में शामिल करने के बाद उन्हें बाहर करके उनको रिप्लेस किया जाता, उनकी जगह पर उमेश यादव को टीम में शामिल किया जाता। क्या आगे और भी मुकाबले जो आने वाले, क्या वहाँ शमी खेलेंगे? ये तो आने वाली बात है, गर्व की बात है, उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, ये ज़रूर हम प्रे कर सकते हैं हम सब भी कि जल्दी से जल्दी शमी जो है स्वस्थ हों और टीम में वापस लौटें और कमाल दिखाएं, देश की सेवा करें। देश की तरफ से जो उन्होंने कमाल किया एक दिवसीय और टी जो टेस्ट मैच में, उसी तरह से टी ट्वेंटी मुकाबलों में भी वो कमाल कर सकें। शमी टीम के एक अहम हिस्सा हैं और कई हमने कई लोगों से बातचीत की, कई विशेषज्ञों से बात की, एक आध हमने पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों से बात की, उन्होंने भी माना था कि शमी को टीम में शामिल करना चाहिए था, लेकिन फ़िलहाल टीम में नहीं है, स्टैंड बाय के तौर पर हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते टीम से बिल्कुल बाहर हैं, लेकिन हाँ, शमी एक अच्छे गेंदबाज हैं। ये कहते हुए कि हमारी रिपोर्ट्स, हमारी बातचीत आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर कीजिए। यही मुझे शाहिद आज़मी को अनुमति दीजिए। धन्यवाद।